सखी हे की पुछसी अनुभव मोय, सेह पिरित अनुराग बखानिए तिल तिल नूतन होय। जनम अबधि हम रूप निहारल नयन न तिरपित भेल, सेहो मधुर बोल श्रवनहि सूनल श्रुतिपथ परस न गेल। कत मधुजामिनी रभस गमाओली ना बूझल कइसन केली, लाख लाख जुग हिय हिय राखल तैयो हिय जरनि न गेल। कत बिध गध जन रस अनुमोदय अनुभव काहु न पेख, विद्यापति कह प्राण जुड़ाइते लाखे न मिलल एक। इस भाग में और विद्यापति जी के इस पद में जो विषय है वो ये बताता है कि किस प्रकार से अपने बीते दिनों को, अपने मिलन के दिनों को याद करते हुए जब राधा के मुख पर वो आभा दिखती है तो सखियाँ उनसे उनके कुछ अनुभव पूछती हैं और राधा जो है अपने उन अनुभवों को बांटते हुए बताती हैं कि क्या-क्या वो उन्हें बता दें। जिन जिन पलों को वो याद करती हैं वो नूतन हो जाते हैं और इस तरीके से वो अपने मिलन के दिनों के विषय की जानकारी अपनी सखियों को देती हैं। सखी हे की पुछसी अनुभव मोय, राधा जी कहती हैं अपनी सखियों से कि हे सखी, क्या पूछती हो अनुभव मेरे। राधा कहती हैं कि तुम मेरे अनुभव क्या पूछती हो, मेरे उस प्रेम के विषय में और मेरे उन मिलन के दिनों में और मेरे पिछले उन उस समय के विषय में मेरे क्या अनुभव पूछती हो। सेह पीरित अनुराग बखानिए तिल तिल नूतन होए। उन उस प्रीति, प्रीति मतलब प्रीति यानी प्यार, स्नेह, अनुराग, ये सब समानार्थी शब्द हैं स्नेह के, प्यार के। तो राधा जी कहती हैं कि सेह पीरित अनुराग, उन प्रीति अनुराग, उस प्रीति और अनुराग का बखान, बखान यानी वाहवाही करना, बड़ाई करना, उसके विषय में उसकी बेहतरीन बातें बताना। तो उस प्यार और अनुराग का बखान जितना करो उसका तिल तिल नूतन यानी नया हो जाता है। तिल तिल यानी कण कण। और जब बीत और जब अच्छे समय की बात हो रही है, अच्छे अनुभवों की बात हो रही है, तो यहाँ पर कण कण का अर्थ हो जाएगा पल पल, यानी वो प्रत्येक क्षण जो मिलन में उनके बीते हैं कृष्ण के साथ वो नूतन हो जाते हैं। जब भी उन्हें याद करो, उस प्रीति को और अनुराग को, उसका जितना भी बखान करो उसका तिल तिल नूतन हो जाता है। जन्म अवधि हम रूप निहारल नयन न तिरपित भेल। अब आगे राधा जी कहती हैं कि अपने प्रेम को पाकर और मिलन के दिनों को व्यतीत करते हुए भी जन्म अवधि, अवधि समय को, समय का पर्यायवाची शब्द है, अवधि यानी यहाँ पर भर से लिया जाएगा अर्थ, जो कि समय को ही के ही अर्थ को बताता है। तो जन्म अवधि यानी जन्म भर, यहाँ पर इसका इस अर्थ में हम इसको ग्रहण करेंगे। जन्म अवधि यानी जन्म भर भी अगर हम उनके रूप को निहारल यानी निहारते यानी देखते रहें तो भी नयन न तिरपित भेल, तो भी नयन यानी आंखें नहीं, तिरपित यानी तृप्त यानी उन्हें संतुष्टि नहीं मिलेगी। तो राधा जी कहती हैं कि श्री कृष्ण के साथ जब मिलन के वो दिन उनके उनके साथ व्यतीत होते थे तो भी उसके बावजूद भी ऐसा लगता है कि अगर सारी ज़िंदगी भी उनका रूप निहारते रहो तो इन आँखों को वो संतुष्टि नहीं मिलेगी और बार-बार उन्हें देखना चाहेंगी। तो जन्म अवधि, जन्म भर हम उनके रूप को निहारते रहें तो भी आँखें तिरपित तृप्त नहीं होंगी। सेहो मधुर बोल श्रवनहि सूनल श्रुतिपथ परस न गेल। वही मधुर वाणी और वैसे ही उनकी उस मधुर बोल को, मधुर वाणी को कानों से सुनते रहो, श्रुतिपथ यानी कानों से, तो भी उनको भी संतुष्टि नहीं मिलती है। तो इस तरीके से अपने प्रेम को पाकर और उसका प्रत्येक क्षण जीते हुए भी कभी भी ऐसा अगर लगे कि अब हमारा जो हमारी आत्मा है वो तृप्त हो चुकी है वो प्रेम पाकर, तो ऐसा संभव नहीं है। और यही चीज़ और यही अनुभव जो है राधा जी श्री कृष्ण और उनके मध्य जो प्रेम है उसके विषय में अपने अनुभवों को बताते हुए कहती हैं कि उनके वही जिस तरीके से जन्म भर अगर उनके रूप को निहारते रहो तो वो तृप्त नहीं होते, वैसे ही उनके मधुर बोल को भी अगर सुनते रहो तो भी इस श्रुति पथ को यानी कानों को संतुष्टि नहीं मिलती है। उनके मधुर बोल वो बार बार सुनना चाहते हैं। कत मधु जामिनी रभस गमावली ना बूझल कैसन केली। अब यहाँ पर राधा जी कहती हैं कि कैसे मधु जामिनी, मधु यानी मीठी या फिर मधुर या फिर जो बेहतरीन अर्थ में हो यानी सकारात्मक हो, तो जामिनी रात यानी वो मधुर रातें, रभस यानी रमणीय जो अच्छी लगती हैं, रमणीय मतलब जो मन को भाए, गमावली यानी गंवा दी, ना बूझल समझ नहीं आता, कैसन कैसे, केली मतलब क्रीड़ा यानी वो रात्रि क्रीड़ा करते हुए भी वो मधुर, रभस यानी रमण यानी कि वो जो अच्छी लगती हैं चीज़ें उसके लिए रमण शब्द का प्रयोग किया जाता है, रमणीय जो लगती हैं। तो वो रमणीय मधुर रात्रि कैसे गवा दी नहीं समझ आता। बूझल मतलब समझ नहीं आता। कैसन कैसे क्रीड़ा करते हुए। तो राधा जी कहती हैं कि कैसे वो मधुर रात्रियां, वो रमणीय जो मन को भाती थी, गवा दी मैंने, नहीं समझ में आता कैसे क्रीड़ा करते हुए, यानी वो रात्रि का समय क्रीड़ा करते हुए कैसे मैंने वो समय भी गंवा डाले और मुझे नहीं समझ में आता। लाख लाख जुग हिय हिय राखल तैयो हिय जरनी न गेल। लाखों जुग तक, यानी एक जुग यानी यहाँ पर अर्थ का ये अर्थ लिया जाएगा कि एक बहुत लंबे समय तक भी अपने हिय हिय यानी हृदय में, अपने हृदय में भी रखने के बावजूद तैयो तो भी हिय जरनी न गेल, हृदय की आग, जरनी यानी आग, न गेल जाती नहीं है। हृदय की आग कहने का अर्थ है कि हृदय को अपने प्रेम को पाने की वो चाहत जो है वो हृदय समाप्त नहीं कर पाता। यह हृदय जो है वो चाहता है कि उसका प्रेम उसको बार बार यूं ही मिलता रहे। तो यहाँ पर हृदय की आग से अर्थ है जरनी, जिसका अर्थ होता है आग। तो इसका अर्थ है अपने प्रेम को पुनः बार बार प्राप्त करने करने की चाहत रखना, भरपूर प्रेम प्राप्त करने के बाद भी। तो लाख लाख जुग यानी बहुत युगों तक भी, लाखों युगों तक भी हृदय में रखने के बावजूद भी उस प्रेम को तैयो हिय, तैयो हिय तो भी ये हृदय जरनी ना गेल, ये हृदय की आग नहीं जाती है। कत विदगध जन रस अनुमोदय अनुभव काहू न पेख। कितने लोग विदग्ध हुए हैं, यानी कि इस प्रेम की पीड़ा को सह चुके हैं। कई जन, जन यानी लोग इस रस का अनुमोदन कर चुके हैं। यानी अब राधा जी कहती हैं कि इस धरती पर बहुत से लोगों ने, जन यानी लोगों ने प्रेम के रस का, प्रेम की मिठास का अनुभव ले लिया है, अनुमोदन कर लिया है, उस रस का पान कर लिया है। फिर भी इतने अनुभव होने के बावजूद भी काहू न पेख, कोई भी इसको परख नहीं पाया है। कैसे हर कोई वो जो इस प्रेम को पाने की चाहत रखता है और उसे तृप्ति नहीं मिलती है, वो विरह की पीड़ा क्यों सहनी पड़ती है, विदग्ध होता है। आज तक कोई इसको परख नहीं पाया है। अब यहाँ पर जो अपने अच्छे दिनों की बात बता रही हैं राधा जी की मिलन के वो दिन जहाँ पर उन्होंने इतने अनुभव लिए हैं, फिर भी वो चाहती हैं कि वो प्रेम अभी भी उन्हें मिलता रहे और उन्हें तृप्ति नहीं मिली है। लेकिन साथ में वो ये भी अनुभव बताती हैं कि कई लोग इस रस का अनुमोदन कर चुके हैं, उस रस को ग्रहण कर चुके हैं और इतने अनुभव लेने के बावजूद भी कोई आज तक इसको परख नहीं पाया है कि ऐसा क्यों होता है, क्यों विदग्ध होते हैं लोग। विद्यापति कहते हैं, प्राण जुड़ाइते लाखे न मिलल एक। लाखों में लाखों में एक नहीं मिलता जिसको इस प्रेम से संतुष्टि मिल जाए। विद्यापति जी कहते हैं कि प्राण जुड़ाइते, प्राणों को संतुष्टि मिल जाए। जुड़ाइते मतलब जुड़ाना, आम बोल चाल की भाषा में जुड़ाना शब्द का प्रयोग करते हैं संतुष्टि प्राप्त करने के लिए, संतुष्टि के अर्थ में। तो विद्यापति जी कहते हैं कि प्राण जुड़ाइते, प्राणों को संतुष्टि नहीं मिलती, लाखों में एक को भी। यानी राधा जी कहती हैं कि प्रेम ऐसी चीज़ है कि लाखों में एक भी ऐसा व्यक्ति नहीं मिल पाता है जिसको, जिसके प्राणों को उसके प्रेम से संतुष्टि मिल गई हो। वो अतृप्त ही रहता है, उसकी चाहत वैसी ही बनी रहती है कि उसका प्रेम उसको वापस वैसा ही मिलता रहे। एक बार फिर से पद को दोहरा लेते हैं। हे सखी, हे सखी क्या पूछती हो अनुभव मेरे, हे सखी क्या पूछती हो अनुभव मेरे, वह प्रीति अनुराग उसका बखान जितना करो तिल तिल वो नूतन होता जाता है। जन्म और जन्म भर हम उसके रूप को निहारते रहें तो भी आंखों को तृप्ति नहीं मिलती। सेहो मधुर बोल श्रवणहि सुनल श्रुति पथ परस न गेल। वही मधुर बोल कानों में सुनने के लिए उस मधुर बोल को वो श्रुति पथ जो है तरसते रहते हैं। कत मधु जामनी रभस गमावली न बूझल कैसन केली। कैसे मधुर रात्रि जो रमणीय होती हैं गवा दी, नहीं समझ में आता कैसे क्रीड़ा करते हुए। लाख लाख युगों तक हृदय में रखे रहने के बावजूद भी उस प्रेम को, तो भी यह हृदय जरनी ना गेल, उस हृदय की आग नहीं खत्म होती उस प्रेम को पाने के लिए। कत विदग्ध जन रस अनुमोदय अनुभव काहू न पेख। कई लोगों ने इस रस का अनुमोदन किया है, अनुभव किया है, इसको ग्रहण किया है, फिर भी उनके अनुभव जो हैं इसको परख नहीं पाए कि क्यों विदग्ध होते हैं लोग इसमें। विद्यापति कहते हैं कि प्राणों को संतुष्टि मिल जाए ऐसा लाखों में एक भी नहीं मिलता। मिलल एक, मिलता एक, एक भी नहीं मिलता।